इसमें मुझूद है वाइड आमला, अश्रगंधा, गिलोए एवं प्रवाल पिष्टी आमला को सुपरफूट के नाम से भी जाना जाता है ये एंटी-एजिन, एंटी-अक्सिदेंट और एंटी-डिल्डीस के गुरूँ से भूण है आमले को समराज भी कहा जाता है एवं दिपावली के कुछ दिन बाद आमला नौनी बनाई जाती है और इसकी फूजा भी की जाती है आमले के पेल के नीचे भूण करना भी शुप माना जाता है तहले आमले की लखी सिर्फ पीने के पानी के लिए बादियां बनाई जाती है ताकि पानी एंटी-अक्सिदेट हो जाए खाने पीने के बस्तों में खटा बट लाने के लिए टमाटर की जपा आमले का प्रयोड भी किया जाता था इसमें लगर समय दलागे रस होती है जैसे खटा, मीथा, कड़वा या नम्की इससे दान, मसुदे एवं खड़ियां मस्बूत होती है ये डायोटीज को ठीक करने में सहायक दिने के साथ इम्मिनिटी मुखाने, खरीदे जदा लीवर को स्वस्त रखने में मददगार है ये बालों को चमपदार, घना और मस्बूत बनाने में सहायक है इसका स्वस्त करने से व्यंती अने को विमारियों से अपना बचाव तरस सकता है इसके मौजूद अश्वदंधा, स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन और चित्ता को बूर करने मेमरी भूखाने और अन्मिल ब्रेन डिस्वार्टर में लाबदायक है ये शाले रिक्षंता और इम्रोटी को बखाने के साथ ब्लड शुवर लेवल को ठीज रखने में टेस्टोस्टोन, स्पर्म तथा इम्रोटी को बूस्ट करने योवण और आयू को बखाने में सहायक है ये दिल के रोगियों के लेवी बहुत फायरेमन है इसमें है गिलोटी जो बेंगी, कोरोना, कोई भी उखाद, दाइविदेस, पीजिया, एनेमिया, सांस के रोल, लगभग सभी विमारियों में लावगायर है इसमें है कवाल विष्टी जिसकी तास्री थंडी होती है ये ऐसे विधी, जोई, मुत जलन, पेटी जलन, योन विकार, एवं बावासिन की अधितना से संबंदे सभी रोगों में लावगायर है ये बार, पित, कप, तीनो दोशों को शान करने में लावगायर है इसमें प्रचूर मात्रा में कैशिल पाया जाता है दोस्तों, वाइल्डा का शक्ति अपनाए, रोगों को दोर बढाए हमें हर रोग एक्सोपचास एम्मेल पानी में डाल कर इसमें सेवन अश्य करना जाहिए